sahara india के अलावा दूसरी ठगी कंपनियों के खिलाफ भी खुला मोर्चा। ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार संगठन के बैनर तले निवेशक उत्तरांचल में कर रहे हैं प्रदर्शन। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का द न्यूज़ 15 में और मैं हूं आपके साथ शिवानी मांगवानी। दरअसल कोटद्वार जिले में निवेशकों ने real estate company Pearls Agrotech corporation limited के खिलाफ प्रदर्शन किया। वहीं पर्ल्स कंपनी के खिलाफ नारेबाजी करते हुए प्रदर्शनकारियों ने तहसीलदार विकास अवस्थी के माध्यम से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को ज्ञापन भेजा। इस अवसर पर प्रदर्शनकारियों ने बर्ड्स एक्ट लागू कर अपनी डूबी हुई रकम वापस करने की मांग की। आंदोलन की अगुवाई कर रहे सुखदेव सिंह शास्त्री ने कहा कि उन लोगों की जिंदगी भर की कमाई पर्ल्स कंपनी में डूब गई है। अब जब वे अपना पैसा वापस मांग रहे हैं तो उनको धमकाया जा रहा है। पीएसीएल की ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार के बैनर तले निवेशक हिंदू पंचायती धर्मशाला में जमा हुए। यहां से जुलूस के रूप में नारेबाजी करते हुए तहसीलदार पहुंचे, जहां पर राष्ट्रपति को संबोधित ज्ञापन तहसीलदार विकासनगर अवस्थी को सौंपा। प्रदर्शन करने वालों में सुखदेव सिंह शास्त्री के अलावा इंदु देवी, नीमा भंडारी, अंजू असवाल, संतोषी देवी, उर्मिला, प्रेमलाल, रीना आदि मौजूद रहे। उधर ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार ने कोटद्वार से मिशन भुगतान भारत यात्रा का शुभारंभ कर दिया है। इस अभियान में बिजनौर और नजीबाबाद के साथी भी कार्यक्रम में सम्मिलित हुए। सुखदेव शास्त्री, मुकेश और लक्ष्मी बिष्ट के नेतृत्व में निवेशकों ने बर्ड्स एक्ट 2019 की अनुपालना सुनिश्चित कराने के लिए आंदोलन छेड़ दिया है। संगठन के लोग देहरादून में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से भी मिलने पहुंचे। उनके ना मिलने में मुख्यमंत्री के स्टाफ से मिले और बर्ड्स एक्ट को लागू करने की मांग की। दरअसल ठगी पीड़ित जमाकर्ता परिवार के राष्ट्रीय अध्यक्ष मदन लाल आजाद की अगुवाई में ठगी कंपनियों के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन चल रहा है। यह संगठन बर्ड्स एक्ट के तहत विभिन्न ठगी कंपनियों में फंसे निवेशकों के पैसे को दिलाने की मांग कर रहा है। इस बारे में मदन लाल आजाद ने बताया कि करीब 20 करोड़ परिवार का हजारों करोड़ रुपए इन ठग कंपनियों पर है। मदन लाल का कहना है कि जितने भी संगठन इन कंपनियों के खिलाफ लड़ रहे हैं वह भली भांति समझ लें कि यह लड़ाई बर्ड्स एक्ट 2019 के तहत लड़ी जाएगी। उन्होंने बताया कि सेबी एक्ट उन्नीस सौ बयानवे, कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट 2019, लॉ कंपनी एक्ट 2013, चिट फंड 2019 और अनियमित जमा योजनाएं पाबंद कानून 2019 का उल्लंघन करते हुए Sahara India Pearls, bike boat, hello taxi, type ride, Radha Madhav, blue fox, science city, future maker, catchy pixel, street hawks, Sarai Prasad, Heera gold, evergreen, global star, Kisan agro, Vishwamitra जैसी हजारों कंपनियों ने करोड़ों नागरिकों को बारी बारी से अपनी ठग स्कीम्स में फंसाकर ठगा है। उनका संगठन बर्ड्स एक्ट के तहत पूरे देश में पैसा दिलवाएगा। उन्होंने बताया कि वे उत्तराखंड से बर्ड्स एक्ट को लागू कराने के लिए जन जागरूकता अभियान शुरू कर रहे हैं। यह अभियान पूरे देश में चलेगा। देश के विभिन्न राज्यों में बर्ड्स एक्ट लागू कराकर ठगी पीड़ितों को उनका पैसा दिलवाया जाएगा। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। ऐसे ही डेली अपडेट्स पाने के लिए हमें आज ही सब्सक्राइब करें।